Good morning class first. Open your science book and open page number sixty two. तो बच्चा पेज नंबर सिक्सटी टू में आपका है कीपिंग Safe चैप्टर आपका टेंथ है। तो आज हम इसको देखते हैं। देखिए ये क्या कह रहे हैं, हे व्हाट हैपेंड, क्या हुआ? How did you get hurt, तुम्हें कैसे चोट लग गई? How did you get hurt, तुम्हें कैसे चोट लग गई? तो ये कहता है I got hurt because I did not follow the safety rules. मुझे चोट इसलिए लग गई क्योंकि मैंने सेफ्टी रूल्स को फॉलो नहीं किया। By safety rules I mean not to do things which will be harm. Safety rules का मतलब है कि मुझे क्या चीज़ नहीं करनी चाहिए जिससे मुझे नुकसान पहुँचे। To stay safe there are certain rules which we all should follow. अगर हमें सुरक्षित रहना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा। These rules are called safety rules, उन्हें हम कहते हैं सेफ्टी रूल्स। अब देखिए क्या क्या है। Do not touch electric object. हमारे घर में जितने भी स्विच बोर्ड हैं उनको कभी भी नहीं छूना चाहिए। क्या होता है, अगर हम उनको छुएंगे तो हमको क्या लग सकता है, करंट लग सकता है, तो इन्हें हमको कभी नहीं छूना चाहिए। Second, do not play with sharp object. देखिए बच्चा, हमें कभी भी नाइफ होते हैं, ब्लेड्स होते हैं, इनको यूज़ नहीं करना चाहिए। इनको अगर हम यूज़ करेंगे तो अपने पेरेंट्स के सामने यूज़ करेंगे, वरना ही क्या होता है, इनसे हमको क्या होती है, चोट लग सकती है, हमारा हाथ कट सकता है, तो इनको यूज़ नहीं करना है, उनके साथ खेलना नहीं है। नॉट प्ले विथ फायर, आग से कभी भी नहीं खेलना है। अब जैसे अभी क्या आने वाली, दीपावली आने वाली है, तो बच्चे क्या करते हैं, खुद ही पटाखों में जलाते हैं उनको माचिस से, तो कभी-कभी क्या होते हैं, उनके हाथ जल जाते हैं। तो पटाखों के साथ नहीं खेलना चाहिए। अगर आप पटाखे जलाओगे भी तो अपने पेरेंट्स की निगरानी में ही जलाओगे। Keeping things at proper place, जिस सामान, जो सामान जहाँ पे रहता है वो सामान वहाँ पे रखना। अगर अपने पूरे कमरे में आप सामान फैलाओगे तो आप कभी-कभी क्या होता है, ऊपर ही ऊपर हम चलते हैं, देखते हैं, ऊपर ही ऊपर देखते हैं और हम नीचे सामान बिखरे रहता है तो हम उसमें गिर जाते हैं और हमको क्या लग जाती है, चोट लग जाती है। आगे देखते हैं। अब देखिए आपका है मल्टीपल इंटेलिजेंस। देखिए tick right the things that could harm you, आपको उन चीज़ों पे टिक करना है जो आपको नुकसान पहुंचाती है। अब जैसे क्या है, नाइफ, नाइफ से हमको चोट लग सकती है तो इस पर आप टिक करेंगे, बुक में ही टिक करोगे। हैमर एंड नेल्स यानी कि हथौड़े और कील, ये भी हमको नुकसान पहुंचा सकते हैं, टिक। मैचेस एंड कैंडल, इससे भी हमको नुकसान पहुंचा सकते हैं।
इलेक्ट्रिक आयरन यानी कि प्रेस, ये भी हमको क्या पहुंचा सकती है? नुकसान, ठीक है। बाकी टेलीफोन, टूथब्रश, बॉल, बुक ये हमारे लिए Safe है। तो यहाँ पे हमने भरेंगे। अब देखते हैं, stay out of the street while playing, use the sidewalk wherever available और walk on the grassy path beside the street. अगर आप क्या करते हो, बाहर खेलने के लिए जाते हो, आपकी गली है, तो आपको क्या करना चाहिए, घूमते समय जब आप घूमने जाते हो तो जो रास्ता होता है यानी कि साइड से जो ग्रासी पाथ, घास वाला रास्ता होता है, उसमें चलना चाहिए, किनारे किनारे बगल में, ठीक है। इन्फॉर्म your parents और teachers if you get hurt. और अगर आपको चोट लग जाती है तो किसको बताना चाहिए, अपने टीचर्स को बताना चाहिए, अपने पेरेंट्स को बताना चाहिए। तो आज हम इतना ही करेंगे, इसके बाद वाला हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ओके।